Hello everyone, welcome to my YouTube channel. आपका हमारे यूट्यूब चैनल पर बहुत बहुत स्वागत है। सो फाइनली यहाँ पर centraluniversityofharyana के द्वारा एडमिशन और काउंसलिंग शेड्यूल रिलीज़ कर दिया गया है, जिसे अपन प्रीवियस वीडियो में डिस्कस कर चुके हैं। यदि आपने वो वीडियो नहीं देखी तो आप उसे डिस्क्रिप्शन में लिंक से जाकर के देख सकते हैं। आज अपन इस वीडियो में बात करने वाले हैं step by step process for registering through Samarth portal for centraluniversityofharyana। यदि आपको centraluniversityofharyana के लिए यहाँ पे एडमिशन लेना है तो आपको यहाँ पे रजिस्ट्रेशन करना होगा। उसके लिए आपको मैं step by step process बताने वाला हूँ कि आपको किस प्रकार यहाँ पे रजिस्ट्रेशन करना है through Samarth portal. Step by step अपन इस वीडियो में डिस्कस करने वाले हैं, कोई भी डाउट इसके बाद नहीं रहेगा। सो वीडियो को लास्ट तक जरूर देखिएगा और वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ वीडियो को लाइक जरूर कीजिएगा और चैनल पर नए तो प्लीज़ सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए ताकि आपको इस तरह के अपडेट्स मिलते रहें। तो आपको जो सबसे पहले स्टेप फर्स्ट यहाँ पे फॉलो करनी है वो है register on Samarth portal with the login credential as per the cucet2021 score card. तो आपका जो cucet2021 का स्कोर कार्ड है उसके बेसिस पर आपको यहाँ पर समर्थ पोर्टल पर लॉगिन करना है। इसमें आप देख सकते हैं आपको इस प्रकार की विंडो देखने को मिलेगी। जैसे आप लिंक से जाओगे, लिंक आपको मैं डायरेक्ट डिस्क्रिप्शन में प्रोवाइड करा दूंगा। तो आपको यहाँ पे सी यू सेट का application number, cucet roll number, applicant full name, date of birth, ये सब भी आपको देखने को मिलेंगे। Then आपको यहाँ पे ईमेल अपना डालना है, उसको री एंटर करना है। Then आपको यहाँ पे पासवर्ड बनाना है मिनिमम सिक्स कैरेक्टर का, उसको री एंटर करना है। Then आपको मोबाइल नंबर डालना है, उसको री एंटर करना है। Then उसके बाद आप यहाँ पे कैप्चा कोड डाल करके रजिस्ट्रेशन कर सकते हैं। स्टेप टू जो आपकी रहने वाली है, after log in a dashboard will appear, एक डैशबोर्ड वहाँ पे अपीयर होगा जिसके अंदर आपको कंप्लीट प्रोफाइल पे क्लिक करना है और आपको अपनी प्रोफाइल वहाँ पे कंप्लीट करनी है। तो आप देख सकते हैं इस प्रकार का आपको विंडो वहाँ पे देखने को मिलेगी जिसके अंदर आप कंप्लीट प्रोफाइल पे क्लिक कर दीजिए। इसके अंदर आपको अपनी पर्सनल डिटेल्स यहाँ पे फिलअप करनी होगी और उसको आप सेव और नेक्स्ट करके आगे बढ़ सकते हैं। आपको बता देता हूँ कौन कौन सी पर्सनल डिटेल आपको यहाँ पे फिलअप करनी है, जैसे कि name, middle name, last name, applicant gender, applicant date of birth, ठीक है। तो आपको ये सब इसमें फिल करनी है। कैटेगरी यहाँ पे फिल करनी है, एप्लीकेंट ईमेल यहाँ पे फिल करना है, मोबाइल नंबर हो गया, ठीक है। Are you citizen of India, तो आपको यहाँ पे यस करना है। रिलीजन आपको यहाँ पे सिलेक्ट करना है, ठीक है। तो ये सभी डिटेल्स आपको यहाँ पे सिलेक्ट करनी है। Date of birth, place of birth, ये सभी आपको यहाँ पे सिलेक्ट करना है। उसके बाद आप यहाँ पे एड्रेस डाल सकते हैं, कोरस्पॉन्डेंट एड्रेस और परमानेंट एड्रेस आपको यहाँ पे क्लिक कर देना है और इन दोनों को आपको फिल कर देना है। उसके बाद यहाँ पे आपको बैंक डिटेल्स फिल करनी है। If you don't have your own bank account, आपको अपने गार्जियन या फिर पेरेंट का यहाँ पे बैंक अकाउंट डालना है, क्योंकि रिफंड प्रोसेस जो होगी वो इसी बैंक अकाउंट के थ्रू होने वाली है। यदि कोई रिफंड आएगा तो वो इसी के अंदर आएगा। तो आपको यहाँ पे name of account holder, account number, confirm account number, name of the bank, I F S C code, ये सभी डाल के यहाँ पे सेव और नेक्स्ट कर देना है। स्टेप फोर आपकी जो अदर सेक्शन है वो भी आपको यहाँ पे फिलअप करने हैं। अदर सेक्शन के अंदर आपसे पूछा गया है have you participated in national service scheme, N S S scheme में आपने पार्टिसिपेट किया तो आपको वो फिलअप करना है। Do you have staff quota, तो फिर आपको वो बता देना है, है या नहीं है, ठीक है। Do you have N C C certificate, belong to Hyderabad Karnataka region, ठीक है। Have you participate in sports, extra curricular activities, sport quota यदि आपके पास है तो आपको वो यहाँ पे बताना है, ठीक है। लैंग्वेज आपको यहाँ पे बतानी है, हिंदी, इंग्लिश, ठीक है। प्रोफिशिएंसी बतानी है, रीडिंग, राइटिंग, स्पीकिंग, क्या आप कर सकते हैं, बोल सकते हैं, लिख सकते हैं, ठीक है, वो आप सभी को यहाँ पे बताना है लैंग्वेज के बारे में, ठीक है। आपको अपने सर्टिफिकेट्स के बारे में बताना है, ये सब आपको यहाँ पे डिटेल्स फिल करनी है, ठीक है। लैंग्वेज आप यहाँ पे फिल कर सकते हैं। उसके बाद आपको यहाँ पे सेव और नेक्स्ट कर देना है।
अपलोड फाइव जो आपका है वो आपका अपलोड सेक्शन रहने वाला है। Upload the necessary document like photo, signature, date of birth, ये नेसेसरी डॉक्यूमेंट है, आप सभी को फिलअप यहाँ पे करने हैं। इन द प्रेस्क्राइब्ड फॉर्मेट, जो फॉर्मेट है वो है जे पी ई जी और J P G. In the prescribed size ten K B to three M B, दस के बी से लेकर तीन एम बी तक यहाँ पे साइज रहने वाली है। After uploading the document click on the submit button, ठीक है। तो आपको यहाँ पे अपने डॉक्यूमेंट्स अपलोड करने हैं, जिसके अंदर आपको यहाँ पे photo, signature, date of birth certificate, ठीक है, signature, date of birth certificate, score card, admit card, ये सभी आपको यहाँ पे अपलोड करना है और सबमिट प्रोफाइल यहाँ पे कर देना है। Click on the view button to view your profile, आपको एक बार व्यू बटन क्लिक करके अपनी प्रोफाइल एक बार देख लेनी है। प्रोग्राम सिलेक्शन करना है आपको यहाँ पे इसके बाद, ठीक है। तो आप देख सकते हैं सबमिटिंग द प्रोफाइल और यहाँ पे आपको डिक्लेयर करके सबमिट कर देना है। इसके बाद आपकी जो प्रोफाइल है वो सक्सेसफुली यहाँ पे सबमिट हो जाएगी। You can now apply for programs. आप इसके बाद प्रोग्राम के लिए हमें अप्लाई कर सकते हैं। यहाँ पे आप अपनी प्रोफाइल डिटेल भी देख सकते हैं। प्रोग्राम सेक्शन में आपको अपने प्रोग्राम यहाँ पे चूज़ करना है जिस प्रोग्राम के लिए आपको यहाँ पे अप्लाई करना है। Mention the program name and level and click on the next button. आपको यहाँ पे प्रोग्राम का नेम और लेवल यहाँ पे सिलेक्ट करना है। प्रोग्राम का लेवल आप सिलेक्ट कर लीजिए, प्रोग्राम का नेम आपको यहाँ पे सिलेक्ट कर लेना है, ठीक है। फिर आपको नेक्स्ट यहाँ पे कर देना है, ठीक है। तो आप देख सकते हैं you have applied for the program, जैसे कि यहाँ पे प्रोग्राम का नाम लिखा हुआ है। फिर आप अगली प्रोसेस की तरफ यहाँ चल सकते हैं। You need to pay the fee for the successful submission of application, ठीक है। इसके बाद आप यहाँ प्रोग्राम और स्टेटस देख सकते हैं, ठीक है। यहाँ पे जो फ़ी का स्टेटस आ रहा है वो अनपेड अभी यहाँ पे आ रहा है। फिर आपको इस पर नेक्स्ट पे क्लिक कर देना है, ठीक है। इसमें आप डिटेल्स देख सकते हैं। स्टेप एट आपके जो रहने वाली है preview of personal detail in shown in after selecting the program name and level, name and level after reviewing all the details carefully click on the next button. आपको यहाँ पे पूरी डिटेल्स एक बार आपको एक साथ देखने को मिल जाएगी। फिर आप इस पर नेक्स्ट पे क्लिक कर सकते हैं, ठीक है। आप अपनी पूरी डिटेल्स एक बार यहाँ पे देख के नेक्स्ट पे आप क्लिक कर सकते हैं। स्टेप नाइन जो आपकी रहने वाली है वो है आपके यहाँ पे एकेडमिक डिटेल्स यहाँ पे रहने वाली है। Fill your academic details like eligibility criteria, class ten and twelfth, year of passing and percentage graduation marks, ये आपको सभी को यहाँ पे फिलअप करनी है, ठीक है। ये सभी डिटेल्स आपको यहाँ पे डालनी है। क्वालिफिकेशन डिटेल आपको डालनी है यहाँ पे, ठीक है। Year of class ten passing, ठीक है, परसेंटेज मार्क्स, ये सभी आपको यहाँ पे फिलअप करने हैं, ठीक है। तो आपकी क्लास टेंथ, ट्वेल्थ और ग्रेजुएशन की यहाँ पे पूरी आपके साथ इन्फॉर्मेशन मांगी गई है, आप सभी को यहाँ पे फिल करनी है। Class twelve name of institution, class twelve qualification status, year of passing, percentage कितनी है, ठीक है, बोर्ड ऑफ यूनिवर्सिटी कौन सी थी, ये सभी आपको यहाँ पे लिखना है और सब्जेक्ट भी आपको यहाँ पे बता देने हैं, ठीक है। फिर आपको सेवन नेक्स्ट यहाँ पे कर देना है। और भी डिटेल्स यहाँ पे देख सकते हैं, आपकी सारी डिटेल्स आपको एक साथ यहाँ पे देखने को मिल जाएगी। आप इनको अपडेट करके नेक्स्ट यहाँ पे कर सकते हैं। After editing adding all the details an update button will appear to the bottom of the update details if required. यदि आपको कुछ डिटेल यहाँ पे अपडेट करनी है तो आप अपडेट कर सकते हैं, अदरवाइज आपको यहाँ पे नेक्स्ट कर देना है, ठीक है। फिर आप इसको नेक्स्ट कर सकते हैं। वेरीफाई और अदर डिटेल, आपको अदर डिटेल्स को यहाँ पे वेरीफाई करना है और उनको वेरीफाई करने के बाद आप यहाँ पे नेक्स्ट कर सकते हैं। Uploads essential document like tenth marksheet, twelfth marksheet and graduation marksheet, ये चीज़ें यहाँ पे इसेंशियल है, आपको इनको यहाँ पे अपलोड करनी होगी, ठीक है। तो आप यहाँ पे अपलोड सेक्शन देख सकते हैं। Class ten marksheet, class ten certificate, class twelfth marksheet, class twelfth certificate और जो भी डॉक्यूमेंट्स आपके पास नहीं है उस केस में आप अंडरटेकिंग यहाँ पे सबमिट कर सकते हैं। स्टेप थर्टीन आपके लिए जो रहने वाली है वो प्रीव्यू रहने वाली है। Next preview section will appear where you can View the pre filled information after the preview the fee pay option will be available to make payment for the fee, ठीक है। आप इसके बाद जब प्रीव्यू करोगे उसके बाद आपको यहाँ पे फ़ी पे का ऑप्शन देखने को मिल जाएगा। यदि यहाँ पे फ़ी पे करना होगा तो आपको यहाँ पे उसका ऑप्शन देखने को मिल जाएगा। तो पेमेंट स्टेटस आप यहाँ देख सकते हैं, अमाउंट यहाँ पे देख सकते हैं, डेट ऑफ बर्थ आपको देखने को मिल जाएगी, ट्रांजेक्शन आईडी आपको देखने को मिल जाएगी, ठीक है। तो ये सभी डॉक्यूमेंट्स आप देख सकते हैं जो जो आपने हमें अप्लाई किया, उनको आप एक बार देख करके यहाँ पे पे फी आप कर सकते हैं। In the payment section you will be asked to confirm the all the details and verify the identity. तो आपको जब पेमेंट सेक्शन आएगा वहाँ पे आप सभी को वेरीफाई करने को कहा जाएगा एंड मेक पेमेंट आपको करने को कहा जाएगा। Only if you are selected for admission, यदि आप एडमिशन के लिए यहाँ पे सिलेक्ट होते हो उसी के बाद आपको यहाँ पे फ़ी पेमेंट करनी है। The form will be successfully completed only after submitting the application. यदि आपको एडमिशन के लिए यहाँ पे सिलेक्ट किया जाएगा तो आपको यहाँ पे मेक पेमेंट करना होगा, ठीक है। और उसके बाद जो आपकी एप्लीकेशन है उसको यहाँ पे सबमिट कर लिया जाएगा। You can save the application form and take a print out, और आप इसका प्रिंट आउट ले सकते हैं फ्यूचर रेफरेंसेस के लिए, ठीक है। तो आपको इस प्रकार का यहाँ पे फॉर्मेट देखने को मिलेगा, ठीक है। इसके अंदर आपका जो एडमिशन एक्शन है आप वो देख सकते हैं। देखो फॉर्म नंबर है आपका यहाँ पे जो जनरेट होगा वो आ जाएगा, प्रोग्राम, प्रोग्राम प्रेफरेंस एक्शन, ठीक है। Complete the form and make payment आ रहा है। एडमिशन एक्शन आपका जो आएगा वो आपको उसके हिसाब से यहाँ पे पेमेंट करना है। Once the university short listed you for admission then you will eligible to make the payment. यदि आपको यूनिवर्सिटी एडमिशन के लिए शॉर्ट लिस्ट कर लेती है तो आप उसके बाद यहाँ पे पेमेंट कर सकते हैं। देख सकते हैं आप यहाँ पे जैसे कि आपका फ़ोन नंबर आ जाएगा, प्रोग्राम, प्रोग्राम प्रेफरेंस एक्शन आपको यहाँ पे देखने को मिल जाएगा प्रिंट फॉर्म का, ठीक है। और आप यहाँ पे पेमेंट कर पाएंगे, ठीक है। और यदि आपको यहाँ पे विड्रॉ करनी है एप्लीकेशन तो आप यहाँ पे विड्रॉ भी कर सकते हैं। विड्रॉ रिक्वेस्ट आपको यहाँ पे डालनी होगी, विड्रॉ एप्लीकेशन, ठीक है। और यदि आपको एडमिशन कैंसिल करना है तो आप वो भी यहाँ पे कर सकते हैं, ठीक है। तो ये आपकी प्रोसेस रहने वाली है यदि आपको सी यू हरियाणा के लिए रजिस्ट्रेशन करना है, ठीक है। तो ये स्टेप्स आप फॉलो कर सकते हैं। यदि कोई क्वेरी रहती है तो आप मुझे कमेंट करके बता सकते हैं। यदि वीडियो पसंद आई तो प्लीज़ वीडियो को लाइक जरूर कीजिए, और यदि कोई भी डाउट्स रहता है तो आप मुझे कमेंट करके बता सकते हैं। और जो डॉक्यूमेंट्स रिक्वायर्ड होंगे वो इस सेक्शन में आपको देखने को मिल जाएंगे। आप ये जो step by step मैंने फॉलो करिए, आप इसको सी यू हरियाणा की वेबसाइट से जाकर के डाउनलोड कर सकते हैं। इसके अंदर जितने भी रिक्वायर्ड डॉक्यूमेंट है उन सभी के बारे में इसमें बता दिया गया है। यदि वीडियो पसंद आई तो प्लीज़ वीडियो को लाइक जरूर कीजिए, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए। Thanks for watching, please like subscribe my YouTube channel.